Newton's laws of motion question number 37 question check mass pulley system में यह पूली है इस पूली से एक तरफ monkey है ठीक है यह मंकी वाले देख तरफ monkey है और एक तरफ block है और यहां पर क्या किवान है mass of block equal to mass of monkey यहां अंकी का mass और block का mass same है और यह same same level पर है ठीक हमें यह प्रूव करना है कि इन दोनों का acceleration same direction में same होगा same magnitude होगा और दूसरा कि इनका displacement same रहेगा जो लेवल हो हमेशा same रहेगा उपर जाएंगे तो भी same level पर रहेंगे नीशे जाएंगे तो सब्सक्राइब यह में प्रूव करना है तो मैं काम करते हैं माल लेते हैं इसका acceleration इस तरफ ए है और इस एवन हमने माना इस तरफ ए और एटू कमने शुम किया होगा तो एकूँ क्या जाएगा मैनिस माझे जाता है तो उपर के तरफ ए और एटू प्लस में आता है तो हमारा तोसका टेंशन भीटी हो सेम स्ट्रिंस सेमरेगा इसी से लिए एक निए की Ho टेंशन नीचे एमजी यह कैज लिए कission के लिए तेंशन है निचे यह कुंगी है देखाएगा टी-मईप्र plus t is equal to m a1, यहाँ पे t से मैं तो मैं काम करता हूँ यहांथ से t की वेल्ट इसमें पूट कर दाता हूँ equation 2 में t की वेल्ट करता हूँ तो किया था यहां से t की वेल्ट वैल्ट एग तीस इकल तो m a1 PLUS mg यहां पे पूट करता हूँ तो किया था mg minus m a1 minus mg is equal to m a2 तो mg mg cancel यह आता है minus of m a1 is equal to m a2 तो a2 आ जाता है minus of a1 यानि जो हमने assume किया a1 वो गलत है क्योंकि negative आ रहे है तो जो direction a2 की direction क्या होने चाहिए upward होने चाहिए और a1 की direction क्या है upward है और यह क्या बोल रहा है a2 is equal to a1 यानि दोनों का magnitude सेम रहेगा और direction भी सेम रहेगा अगर a1 डाउनवर्ड होता तो a2 भी डाउनवर्ड होता अब देखो displacement अभी यह इस लेवल पर है तो अगर इसका acceleration same है और इन दोनों acceleration same है तो same time पर same displacement होगो इन्हीं जाये लाइगे तो भी सेम लेवल पर रहेंगे और नीशी जाएगे तो भी सेम लेवल पर रहेंगे और जाएप